रादे रादे जैसी कृष्णा मैं सीमा सिंग बडो कोचारनेस पर चोटो को प्यार और बराबर वालों को नवस्कार करती हूं आज मैं आपको जीवित पुत्री का व्रत कथा सुनाने जारी हूं भगवान जिमूत वाहन की व्रतकथा भी कहते हैं तो कुछ लोग इसे जिवित पुतरी का व्रत भी कहते हैं आईए अब हम जितिया व्रतकथा की एक साथ तीन कहानिया सुनते हैं एक बार एक जंगल में एक चील और एक सियार रहते थे दोनों में गैरी मित्रता थी दोनों ही भोजन में मीले मास को मिलजुल कर बाट कर खाती थी एक बार आसूच कमेना था उसी जंगल में एक तालाब भी था उस तालाब के किनारे गाउं की ओरतें पूजा कर रही थी और कथा कहानिया सुन रही थी तो उन दोनों ने सुना कि जितिया वरत को करने से मनुष्य यूनी मिलती है और उनके बच्चे जीवित रहते हैं तो उन दोनों ने भी वरत करने का निश्चे किया तब चील ने पूरी शधा के साथ उस दिन वरत रखा और पूरे दिन कुछ नहीं खाया जबकि सियारिन से भूग बरताश नहीं हुई तो उसने जंगल में शेर के द्वारा मारे गे भैसे के बचे हुई मास के अवशेश को खा लिया जबकि चील ने दूसरे ही दिन वरत खोला इस तने समय बीतने लगा अगले जानम में चील और सियारिन एक भ्रामन के घर में पैदा हुई चील बड़ी बहन बनी तो सियारिन उसकी छोटी बहन के रूप में पैदा हुई दोनों का एक जैसा लालन पालन होने लगा फिर जब बड़ी हुई तो बड़ी बहन का ब्याहा एक ब्रामन के घर में हुआ तो छोटी बहन एक राजा की यहां ब्याह कर गई पूर्व जानम के वरत के प्रताप से बड़ी बहन को आठ पुत्र पैदा हुए जबकि छोटी बहन ने पूर्विजान्म में वृत का संकल्प करके वृत का निरादर किया तो उस पाप दोश के कारण उसके आठ पुत्र हुए लेकिन सभी कुछ दिनों के बाद मर गे जब छोटी बहन को पता चला कि उसकी बड़ी बहन के आठ आठ पुत्र हैं तो उसने इश्या द्वेश में आकर अपनी सिपाईयों से कहकर उनको मरवा दिया और अपनी बहन के मरे हुए आठो पुत्रों के कटे सिर को तर्बूज के अंदर रख कर अपनी बहन के घर सिपाईयों के साथ भिजवा दिये तब जिमूत वाहन भगवान ने उन आठो पुत्रों के धड़ पर अमरत के छीटे दिये तो वे सभी पुनह जीवित होगे साथ ही वे शक्तिवान कान्तिवान भी होगे उदर रानी ने तर्बूज में कटे सिर रख कर अपनी बड़ी बहन के घर भेजे तो उनमें सोने चांदी हीरे जवारत से वे भरे हुए मिले उदर महल में चोटी बहन बेसबरी से इंतजार कर रही थी कि कब उसकी बड़ी बहन के पुत्रों के मरने का समाचार आए तभी छोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन और उसके आठो पुत्रों को महल में आते हुए देखा तो उसे बहुत पच्चतावा हुआ कुछ समय बाद छोटी बहन के पूरे शरीर में कोड निकल आया और पूरे शरीर पर मक्या भिन बिनाने लगी और जगए जगए से खून रिसने लगा तब राजा ने पंडित जी से इसका कारण पूछा तो पंडित ने राजा को पूरी सच्चाई बताई कि आपकी पतनी पूर्व जान्व में एक सियारिन थी और इसकी बड़ी बहन चील थी दोनों ने पूर्व जान्व में जित्या वरत को करने का संकल्प किया लेकिन सियारिन से भूख बरदाश नहीं हुई तो उसने बीच में ही वरत तोर दिया जबकि चील ने इस वरत को पूर्ण किया सियारिन के व्रत तोड़ने के कारण उस पापदोश के कारण आपके आठ पुत्र हुए लेकिन होते ही वे मर गए साथ ही इस जन्म में भी आपकी राने ने एक अपरात ओर कर दिया इन्होंने अपनी ही बड़ी बहन के आठो पुत्रों को मरवा दिया लेकिन जिमूत वाहन भगवान की क्रपा से वे सबी जीवित हो गए इसलिए आपकी पतनी को कोड हुआ है तब राजा ने पंडित जिसे इस पापदोश का उपाई पुछा तो पंडित ने राजा से कहा कि है महाराज इसका उपाई तो आपकी साली ही बताएगी तब राजा अपनी साली के घर गए और उसे पूरी सच्चाई बताई तो बड़ी बहन को पूर्व जानमे की सभी बाते याद थी तो उसने राजा से कहा कि हमने पूर्व जानमे में एक जंगल में तालाब के पेड़ के पास वरत का संकल पिलिया था हमें मेरी बहन को वहीं लेकर चलना पड़ेगा तब ये तीनों उसी जगह गए वहाँ जाते ही राणी को पूर्व जानमे की सभी बातों का इस्मरण हो आया उसने अपनी बड़ी बहन से अपनी कलती की शमा मांगी कुश्रन के बाद छोटी बहन मर गई राजा ने उसी पेड़ के पास अपनी रानी की अंतिम किरिया संपन करवाई और उसको उसी शन मोक्ष मिल गया जीवित पुत्री का व्रत कथा सुदाने जा रही हूँ ये व्रत आश्विन मास के क्रश्न पक्षी की अजटमी को किया जाता है जिन माताओं के पुत्र होता है और पुत्र होने के कुछ समय बाद उनकी म्रत्यू हो जाती है तो उन्हें ये पाप दोश मिटाने के लिए जीवित पुत्री का व्रत करना चाहिए आश्विन मास की क्रश्न पक्षी की अश्टमी को जीवित पुतरी का वरत काने से यह दोश मिर जाता है जिनके मृत बालक पैदा होते हैं या पैदा होने के कुछ समय के बाद मृत्यू हो जाती है तो उन्हें यह वरत अवश्या काना चाहिए जिससे बच्चे जीवित रहने लग जाते हैं इस दिन सूर्य नारेण भगवान की पुजा की जाती है भोग लगाय जाता है आचमन कराय जाता है भोग में बाजरा वयचने से बने हुए प्रिधात खाय जाते हैं इस दिन कटे हुए फल और शबजी नहीं खाय जाती इस व्रत से संतान म्रत अवस्था वाला दोश्ट दूर होकर बच्चे जीवित रहने लगते हैं आईए अब हम जीवित पुत्री का की व्रत कथा कुसंते हैं ये सत्यू के जमाने की कथा है जब सिरीक्रश्न भगवान द्वारी का देश के राजा थे उनकी द्वारी का नगरी में एक बहुत ही दुखी ब्रामन पती पत्नी रहते थे उनके दुख का एक ही कारण था कि उनके साथ पुत्र हुए लेकिन साथों पुत्र ही को समय के पश्चात मित्यू को प्राप्त होगे ब्रामनी बार बार अपने पती को समझाती कि आप भगवान क्रश्न के पास जाईए और हमारा दुख बताईए वो ही हमारे दुख को दूर कने का कोई उपाय बताएंगे तब एक दिन पत्नी के बार बार कहने पए ब्रामन भगवान स्री क्रश्न के पास गया और अपना सारा दुख उने कह सुनाया तब क्रश्न भगवान ने ब्रामन को सूर्य भगवान की पुजा करने और जीवित पुतरिका का व्रत करने को कहा तब भगवान स्री क्रश्न ने उस ब्रामन से कहा कि हे ब्रामन तुम सूरिय नारैन भगवान की पूजा करो और जिवित पुत्रिका का व्रत धारन करो सूरिय नारैन भगवान ही तुमारे सारे संकटों को मिटा देंगे तब भ्रामन ने क्रश्न भगवान से जिवित पुत्रिका के व्रत की पूरी विधी जानी व्रत की विदी जान कर भ्रामन घर आया और भ्रामन ने भ्रामनी को व्रत का पूरा विधान बताया भ्रामन भ्रामनी ने आश्रीन मास के क्रश्न पक्षी की अस्टेमी को जीवित पुत्री का का व्रत पुरे विदी विधान के साथ किया उसके बाद भ्रामनी को एक पुत्र पैदा हुआ, पुत्र पैदा होने के बाद दोनों भ्रामन दमपती ने सूर्य नाराइन भगवान से प्रातना करी, सूर्य दे विंती सुनो, पाउं दुख अपार, उम्र बढ़ाओ पुत्र की कहता वारंबार, उसकी करुण दीन हीन ब्रामन दमपती के पुत्र के गले में डाल दी और सूर्य नाराइन भगवान आगी चल दिये, जब काल की घड़ी नस्दीक आई तो यम्राज ब्रामन पुत्र के प्राण लेने के लिए आ गया, तब ब्रामन ब्रामनी ने क्रश्न भगवान को पुकारा, तब क्रश्न ब्रामर ने ऐसा ही किया जैसे ही ब्रामर ने सूर्य नाराइन भगवान की माला को यवराज की तरफ फैका तो यम्राज उस माला से डर कर भाग गया किन्तु उसकी चाया वहीं खड़ी रह गई तब भामर ने उस माला को उस चाया के उपर फैंग दिया तब वह चाया शनी के रूप में स्री करश्न भगवान के पास गई और विंति काने लगी तब उसकी विंति को सुनका करश्न भगवान को उसके उपर दयाई और करश्न भगवान ने शनी देव को पीपल के वरक्ष में रहनी की आग्या दे दी तब ही से शनी देव पीपल के वरक्ष पर निवास काने लगे इसलिए शनी देव की पूजा के लिए पीपल की पूजा की जाती है हर शनीवार के दिन पीपल के पेड़ पर सरसो के तेल का दीपक किया जाता है जल चड़ाय जाता है कच्चा दूद कच्ची लसी चड़ाय जाती है इस प्रकार ब्राह्मन दमपती ने जिवित पुतरी का के व्रत को धारन करके अपने पुतर की रक्षा करी ये जिवित पुत्री का जिस प्रकार आपने ब्रामन दमपती के पुत्र की रक्षा करी वैसे सब की कहना कहानी कहने वाले की सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की गट्तियों तो पुरियों पुरियों तो परवान चड़े भूले विश्रे नम तेरे भंडार में भरें आईए अब हम एक अन्य कथा सुनते हैं गंधर्वों के राजकुमार का नाम जिमूत वाहन था वे बड़े ही धार्मिक, उदारवादी, परोपकारी और दयालू हिदय के थे जिमूत वाहन के पिता ने व्रद्दावस्ता आने पर वनप्रस्त आश्रम में जाने से पहले अपने राज्य का उत्राधिकार जिमूत वाहन को सोप दिया लेकिन जिमूत वाहन का मन राजपाट समालने में नहीं लगा तो उन्होंने अपने राज्य का भार, अपने छोटे भाईयों को सोपा और समवन में जाकर अपने पिता की सेवा करने लगे वहीं वन में उनका विवा मलैवती नामक राजकन्या से हो गया तब एक दिन की बात है, जिमूत वाहन वन में भ्रमन कर रहे थी, तो वन में उन्हें एक व्रद्दा मिली जो करुण विलाब कर रही थी जिमूत वाहन ने व्रद्दा से रोने का कारण पूछा तो वे व्रद्दा बोली कि मैं नाग करन्या हूं मेरे एक पुत्र है पक्षी राज गरूर के समक्ष सभी नागों ने ये वचन दिया था कि रोज एक सर्प उनके भोजन के लिए भेज दिया जाएगा आज मेरे पुत्र की बारी है आज गरूर के पास मेरे पुत्र को उनके भोजन के लिए भेजा जाएगा और ऐसा कहे कर वे रोने लगी तब जिमूत वाहन ने व्रदा को वचन दिया कि हे माते तुम दुखी मत हो मैं तुम्हारे पुत्र के प्राणों की रक्षा करूँगा तुम्हारे पुत्र की जगे मैं स्वम गरूर का भुजन बनूँगा जिमूत वाहन ने स्वम को लाल कपड़े में लपेट लिया और तैय स्थान पर जाकर लेट गया नियस समय पर पक्षी राज गरूर आया और लाल कपड़े में लिप्टे हुए जिमूत वाहन को अपने पंजे में दबा कर उचे परवत की शिखा की और उड़ चला उस समय जिमूत वाहन बिलकुल चुप थे तब पक्षी राज गरूर को शक हुआ कि हमेशा तो सार्प खुद के बचाव के लिए चीकते चिलाते और छट पटाते हैं लेकिन आज आहत तक भी नहीं निकल रही तब गरूर राज ने जिमूत वाहन से उसका परीचे पूछा तब जिमूत वाहन ने गरूर को पूरा सज बताया तब गरूर जिमूत वाहन की बहादूरी और दूसरे के प्राणों की रक्षा के लिए सम का बलिदान देने की हिम्मत से वे बहुत प्रभावित हुआ उसके इस कारिय से पक्षी राजगरुड बहुत प्रभावित हुए और उसने जिमूत वाहन को जीवनदान दे दिया और साथ ही रूज सर्पो का भक्षन ने करने का वचन भी दिया इस तरहें आज मैंने आपको जीवित पुत्री का वरत की अर्था जितिया वरत या जीमूत वाहन वरत की तीन वरत कथाई सुनाई आशा करती हूँ आपको ये सभी पसंद आएगी मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें धन्यवाद